हेलो दोस्तों, आपका अपने YouTube channel E-Learning With Durgesh में स्वागत है। आज से हम एक नए विषय, एक नए अध्याय की शुरुआत करेंगे, जिसमें हम NCERT, NCERT की जितनी भी बुकें होंगी, चाहे वह इतिहास का हो, चाहे वह भूगोल का हो, एक एक करके हम सभी को पढ़ेंगे और पूरी की पूरी किताब पढ़ेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए NCERT की चलेगी। सबसे पहले क्लास होगा कक्षा छः का Geography Lesson-1 हम आज पढ़ेंगे। एक वीडियो में आपका एक लेसन कंप्लीट हो जाएगा। शुरुआत हम करेंगे क्लास सिक्स के जियोग्राफी से। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं N C E R T, N C E R T का फुल फॉर्म क्या होता है। तो NCERT का फुल फॉर्म होता है National Council of Education Research and Training. यदि हिंदी में आप जानना चाहें तो उसका मतलब होता है राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। चलिए अब हम शुरू करते हैं। हमारा जो पहला लेसन होगा उसका नाम है सौरमंडल में पृथ्वी। जो पहला लेसन है उसका नाम है सौरमंडल में पृथ्वी। यह लेसन एक है कक्षा छः के भूगोल का। चलिए इसको हम पढ़-, पढ़ना स्टार्ट करते हैं और समझाते भी हैं आपको इसमें क्या है। देखिए, सूर्यास्त के बाद आकाश को देखना कितना अच्छा लगता है। सूर्यास्त के बाद आकाश को देखना कितना अच्छा लगता है। आसमान में पहले एक या दो चमकते बिंदु दिखते हैं, लेकिन बाद में इनकी संख्या बढ़ती जाती है। आप उनकी गणना नहीं कर सकते। संपूर्ण आकाश छोटी-छोटी चमकदार वस्तुओं से भर जाता है, जिनमें कुछ चमकीले होते हैं एवं कुछ धुंधले। ऐसा प्रतीत होता है मानो आकाश में हीरे जड़े हो। इनमें से कुछ टिमटिमाते प्रतीत होते हैं, लेकिन अगर आप उनको ध्यान से देखेंगे तो आप पाएँगे कि इनमें से कुछ की टिमटिमाहट अन्य से अलग होती है। ये बिना किसी टिमटिमाहट के चंद्रमा के समान चमकते हैं। यहाँ पे जो कहा गया उसका मतलब ये है कि जब हम रात में देखते हैं सूर्यास्त के बाद, जब हम खुले आकाश में रहते हैं या खुले छत पे सोते हैं तो देखते हैं जब शाम होती है तो धीरे-धीरे आकाश में छोटे-छोटे तारे भर जाते हैं और जब रात ज़्यादा हो जाता है तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे आसमान में हीरे जड़े हो। और इसमें कुछ तारे टिमटिमाते हुए रहते हैं और कुछ तारे चाँद की भांति एक समान जलते रहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। इन, इन चमकीली वस्तुओं के साथ-साथ आप लगभग प्रतिदिन चंद्रमा को भी देखते हैं। यह अलग-अलग समय पर आकार तथा अलग-अलग स्था-, स्थिति में दिखाई पड़ता है।
आप पूर्ण चंद्र को लगभग एक महीने में एक बार देख सकते हैं। यह पूर्ण चंद्रमा वाली रात या पूर्णिमा होती है, अर्थात जब चंद्रमा पूरा गोला होता है तब उसे हम पूर्ण चाँद वाली रात या पूर्णिमा के नाम से जानते हैं। पंद्रह दिन के बाद आप इसे नहीं देख सकते। यह नए चंद्रमा की रात्रि या अमावस्या होती है। अमावस्या में चाँद दिखाई नहीं देता। ऐसी रात में अक्सर आसमान साफ है तो आप आसमान का अवलोकन अच्छी तरह से कर सकते हैं। क्या आपको इस बात पर आश्चर्य नहीं होता कि हम दिन के समय चंद्रमा एवं इन सभी छोटी चमकीली वस्तुओं को क्यों नहीं देख पाते? ऐसा इसलिए है क्योंकि सूर्य के अत्यधिक तेज प्रकाश के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तुएँ हम दिन में नहीं देख पाते। देखिए, जब हम सुबह होती है तो चाँद का जो प्रकाश होता है इतना अधिक चमकीला होता है कि उन तारों या चंद्रमा के अपेक्षा वो ज़्यादा चमकीला होता है, जिसके कारण हमें कम चमकीले तारे दिखाई नहीं देते। इसका कारण है वो जो तारे दिखाई देते हैं वो काफ़ी दूर होते हैं, इसलिए उसकी रोशनी कम होती है और सूर्य नज़दीक होता है। चलिए हम दे, आगे देखते हैं। सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएँ जो रात के समय आसमान में चमकती है उसे खगोलीय पिंड कहलाती है। यहाँ एक प्रश्न बन जाता है, खगोलीय पिंड किसे कहते हैं? तो सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएँ जो रात के समय आसमान में दिखाई पड़ती है या चमकती है वह खगोलीय पिंड कहलाती है। चलिए आगे देखते हैं। कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले ज़्यादा गर्म होते हैं, ये गैसों से बने होते हैं, इनके पास अपनी उष्मा व प्रकाश नहीं होता, वे जिसे वे बहुत बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं। इन खगोलीय पिंड को तारा कहते हैं। सूर्य भी एक तारा है, अर्थात वह खगोलीय पिंड जिसमें स्वयं की उष्मा और प्रकाश होता है उसे हम तारा के नाम से जानते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया हुआ है कि आइए कुछ कर कर सीखें। देखिए जो NCERT की बुक होती है वो बहुत ही अच्छे तरीके से आप उसे पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आता है। देखिए यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे एक हम प्रैक्टिकल करके इसे समझाया गया है तो इसे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे चलते हैं हम। अब देखिए एक लड़की है, ये यहाँ से खड़ी होकर क्या देख रही है, यह ध्रुव तारा को देख रही है। जानते हैं कि ध्रुव तारा किस दिशा में होता है, तो उत्तर दिशा में होता है। तो यहाँ पे इस चित्र के माध्यम से यह समझाया गया है कि उत्तर दिशा की तरफ ध्रुव तारा होता है। देखिए ये यहाँ पे उत्तर दिशा ये हो गया, यहाँ पे ध्रुव तारा है। प्रश्न बनता है कि ध्रुव तारा किस दिशा में होता है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि ध्रुव तारा उत्तर दिशा में होता है। चलिए आगे चलते हैं। रात के समय चमकते हुए अनगिनत तारे सूर्य के समान ही है, लेकिन हमसे बहुत दूर, अधिक दूर होने के कारण हम लोग उसकी उष्मा या प्रकाश को महसूस कर नहीं करते हैं तथा वे अत्यंत छोटे दिखाई पड़ते हैं। अर्थात वो जो तारे होते हैं वो अभी हम, मैंने आपको बताया कि वो इतने दूर होते हैं कि हम उन्हें देख नहीं पाते हैं, सॉरी देख तो पाते हैं लेकिन उसकी उष्मा और प्रकाश हम तक नहीं पहुंच पाती है। चलिए आगे देखते हैं।
आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि कुछ दूरी से देखने पर वस्तुएँ छोटी दिखाई पड़ती हैं। अत्यधिक ऊंचाई पर उड़ रहा हवाई जहाज़ कितना छोटा दिखाई देता है। अब आप समझ सकते हैं कि जब जहाज़ इतना ऊपर उड़ता है तो छोटा दिखाई पड़ता है। वह तारे कितने लाखों करोड़ों किलोमीटर दूर है तो वो कितने छोटे दिखाई देंगे। रात्रि में आसमान, रात्रि में आसमान की ओर, रात्रि में सॉरी, रात्रि में आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन्न समूह द्वारा बनाई गई विविध आकृति को देख सकते हैं। यह नक्षत्र मंडल कहलाते हैं। ये यहाँ पे कहा गया है कि जो तारों द्वारा विभिन्न आकृति बनाई जाती है उसे नक्षत्र मंडल के नाम से जानते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम। अरसा मेजर या बिग बियर इस प्रकार की एक नक्षत्र मंडल है। तो यहाँ देखिए प्रकार बताया गया है कि इसका नाम है अरसा मेजर या बिग बियर। यह क्या है? एक नक्षत्र मंडल है। आगे देखते हैं हम। बहुत आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल है। स्मॉल बियर या सप्तऋषि, सप्त मतलब सात, ऋषि मतलब संत। यह सात तारों का समूह है जो एक बड़े नक्षत्र मंडल अरसा मेजर का भाग है। आप चित्र संख्या एक दशमलव एक में इसे देख सकते हैं। आपको दिखा दे रहा हूँ मैं। देखिए यहाँ पे सात तारे हैं ना, देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये इस आकृति बना हुआ है, ये इस आकृति का। ये क्या है? यह क्या एक नक्षत्र मंडल है जिसका नाम क्या है? सप्तऋषि, स्मॉल बियर या सप्तऋषि। ठीक, चलिए आगे चलते हैं हम अब। अपने परिवार या पड़ोस में किसी बड़े व्यक्ति से कहिए कि वह आपको आसमान में और अधिक और अधिक तारों और ग्रहों तथा नक्षत्र मंडलों को दिखाए। प्राचीन समय में लोग रात्रि की दिशा का निर्धारण करने हेतु तारों की सहायता लेते थे। उत्तरी तारा तथा उत्तर दिशा को बताता था। इसे ध्रुव तारा के नाम से भी जाना जाता है, इसे ध्रुव तारा भी कहा जाता है। यहाँ लिखा हुआ है उत्तरी दिशा को बताने वाला तारा ध्रुव तारा था। यह आसमान में हमेशा एक ही स्थान पर रहता है। हम सप्तऋषि की सहायता से इसे ध्रुव तारे की स्थिति को जान सकते हैं। चित्र में, चित्र एक दशमलव एक में और चित्र संख्या एक दशमलव एक में आप देखेंगे कि यदि सप्तऋषि मंडल के संकेत तारों का आपस में मिलाते हुए एक काल्पनिक रेखा खींची जाए तो उसके आगे की ओर बढ़ा जाए तो यह ध्रुव तारा की ओर इंगित करता है। चलिए देख लेते हैं। देखिए देखिए, ये यहाँ पे ये हमारा क्या है, ये सप्तऋषि मंडल है, ये नक्षत्र है। यदि हम यहाँ से एक सीधी से कोण खींचते हैं, ऊपर की तरफ जाते हैं तो हमें क्या ध्रुव तारा मिल जाता है। चलिए आगे चलते हैं हम। चलिए आप चित्र संख्या एक दशमलव एक में देखेंगे तो आपको ध्रुव तारा दिखाई दे देगा। चलिए आगे देखते हैं। कुछ खगोलीय पिंड में अपना स्वयं का प्रकाश व ऊष्मा नहीं होती है, अपना स्वयं की ऊष्मा व प्रकाश नहीं होती है, ऐसे पिंड ग्रह कहलाते हैं। अब यहाँ प्रश्न आ गया, ग्रह किसे कहते हैं? तो वह आकाशीय पिंड जिसमें स्वयं की ऊष्मा व प्रकाश नहीं होता, वह दूसरे तारे से प्रकाशित होता है तो उसे ग्रह कहते हैं। और तब यहाँ प्रश्न यह भी बनेगा कि तारा किसे कहते हैं? तो आपको मैंने पहले ही बताया कि वह आकाशीय पिंड जिसमें स्वयं की ऊष्मा व प्रकाश होती है उसे हम तारा कहते हैं। ग्रह जिसे अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं, यह ग्रीक भाषा के ग्रह को अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं और यह ग्रीक भाषा के प्लेनेटाई शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक अर्थात चारों ओर घूमने वाला। ग्रह का अर्थ क्या होता है ग्रीक भाषा में? चारों ओर घूमने वाला। यह किस शब्द से बना है? यह प्लेनेटाई शब्द से बना है। यहाँ ये इंपॉर्टेंट, इतना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ग्रह किस भाषा के शब्द से बना है, वह ग्रीक भाषा के प्लेनेटाई के से बना है। और प्लेनेटाई का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है परिभ्रमक अर्थात चारों ओर घूमने वाला। जिस पृथ्वी पर हम रहते हैं यह एक ग्रह है। पृथ्वी क्या है? पृथ्वी एक ग्रह है। यह अपना संपूर्ण, यह अपना, यह अपना संपूर्ण प्रकाश एवं ऊष्मा सूर्य से प्राप्त करता है, जो पृथ्वी के सबसे नज़दीक तारा है। अर्थात जो सूर्य है वह पृथ्वी के सबसे नज़दीक है और पृथ्वी जो प्रकाश लेता है वह सूर्य से ही लेता है। पृथ्वी को बहुत अधिक दूरी से, जैसे चंद्रमा से देखने पर यह चंद्रमा की तरह चमकती हुई प्रतीत होती है। यदि जैसे हम चंद्रमा को देखते हैं तो यह चमकती रहती है, लेकिन जब हम चंद्रमा पे से पृथ्वी को देखेंगे तब भी पृथ्वी चमकती हुई ही नजर आएगी। यहाँ लिखा हुआ है पृथ्वी को बहुत अधिक दूरी से, जैसे चंद्रमा से देखने पर यह चंद्रमा की तरह चमकती हुई प्रतीत होगी, क्योंकि इस पे सूर्य की किरणें, सूर्य की रोशनी पड़ रही है। चलिए अब यहाँ देख लेते हैं हम, यहाँ कुछ लिया है रोचक तथ्य। रोचक तथ्य को जानना चाहिए। ये देखते हैं रोचक तथ्य क्या है। बृहस्पति, शनि तथा यूने, यूरेनस के चारों ओर छल्ले हैं। यह छल्ले विभिन्न पदार्थों के असंख्य छोटे छोटे पिंडों की पट्टियाँ हैं। पृथ्वी से इन छल्लों को शक्तिशाली दूरबीन की सहायता से देखा जा सकता है। ये जो ग्रह है, इनके चारों तरफ़ क्या है? छल्ले है, जिसे हम दूरबीन की सहायता से क्या कर सकते हैं? इसे हम देख चलिए आगे अब बढ़ते हैं, हम आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे पूरे सौरमंडल, जो सौरमंडल, जो सोलर सिस्टम है, उसका चित्र बनाया गया है। देखिए यदि हम क्रम में देखें तो सूर्य यहाँ पे है बीच में, सौरमंडल के केंद्र में सूर्य है, फिर बुध ग्रह है जिसे मरकरी के नाम से जानते हैं, फिर शुक्र है जिसे हम वीनस के नाम से जानते हैं, फिर हमारा पृथ्वी है जिसे हम अर्थ के नाम से जानते हैं, फिर यह मंगल है जिसे हम मार्स के नाम से जानते हैं। आगे है जुपिटर, इसे हिंदी में बृहस्पति कहते हैं। फिर अगला क्रम आता है शनि का, जिसे हम सैटर्न के नाम से जानते हैं। अगला है यूरेनस, फिर ये आप, आपका अगला है नेपच्यून, जिसे हम अरुण और वरुण के नाम से जानते हैं। चलिए आगे हम देखते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ डिटेल्स दिया गया है, ये क्या है इसे हम पढ़ते हैं, आपको समझाते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, अर्थात शुरू से चार ग्रह। अगर हम चंद्र सूर्य की दूरी के हिसाब से देखें तो यह शुरू के चार ग्रह दिए गए हैं। इसे लिखा गया है यह चारों ग्रह क्या है? यह आंतरिक ग्रह है जो सूर्य के बहुत नज़दीक है और चट्टानों से बना हुआ है। तो आंतरिक ग्रह कौन से हो गए? आंतरिक ग्रह चार हो गए। कौन कौन सा? बुध हो गया, शुक्र हो गया, शनि हो गया और मंगल हो गया। ठीक, ये मरकरी हो गया मतलब वीनस हो गया, अर्थ हो गया और मार्स, यह चार क्या हो गए? आंतरिक ग्रह हो गए। अब देखते हैं कुछ दिया गया हुआ। बुध क्या करता है? सूर्य के चारों एक के चारों ओर एक परिक्रमण अट्ठासी दिन में लगाता है और अपने अक्ष पर घूर्णन उनसठ दिन में करता है। अर्थात सूर्य के चारों तरफ अट्ठासी दिन में और अपना एक घूर्णन कितने में? उनसठ दिन में। शुक्र सूर्य के चारों ओर परिक्रमण 225 दिन में करता है ये और अपने अक्ष पर दो दिन में। पृथ्वी क्या करता है? सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण तीन सौ पैंसठ दिन में और अपने अक्ष पर घूर्णन एक दिन में। मंगल सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण छह सौ सतासी दिन में और अपने अक्ष पर घूर्णन एक दिन में। ठीक, यहाँ पे देखिए दिया गया हुआ है चंद्रमा की संख्या दो। तो ये क्या समझ रहे हैं आप? यह मंगल ग्रह के दो, क्या? यह मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, उसका, उसकी बात यहाँ पे कर रहा है। आगे हम देखते हैं तो देखिए आगे यहाँ पे दिया गया है कि बाह्य ग्रह, जैसे हमने आंतरिक ग्रह को भी पढ़ा, उसी तरह क्या है, उसी तरह बाह्य ग्रह। देखिए दिए गए बाह्य ग्रह, यह सूर्य से बहुत दूर है तथा बहुत बड़े आकार के हैं। यह गैस और तरल पदार्थों से बने। देखिए बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। मतलब क्या है, ये आपका जुपिटर हो गया, ये सैटर्न हो गया, ये यूरेनस हो गया, ये नेपच्यून हो गया। अब इसकी विशेषता हम जान लेते हैं, क्या है, दूरी क्या है। यह सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण ग्यारह साल ग्यारह महीने लगभग बारह साल में पूरी करता है और अपने अक्ष पर घूर्णन नौ घंटे छप्पन मिनट में पूरी करते हैं। यहाँ दिया गया चंद्रमा की संख्या सोलह अर्थात उपग्रहों की संख्या, लेकिन यह गलत है क्योंकि सबसे ज़्यादा उपग्रह बृहस्पति के ही पास है जैसा कि पाया गया। आगे देखते हैं हम शनि, सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण उनतीस साल पाँच महीने, अपने अक्ष पर घूर्णन दस घंटे चालीस मिनट। चंद्रमा की संख्या तीस से अधिक। यह जो फैक्ट डाटा है वो आपको बाद में दिया जाएगा। यूरेनस मतलब अरुण। आगे हम देखते हैं इसमें क्या दिया गया हुआ है। यहाँ दिया गया है सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण चौरासी दिन में, चौरासी साल में और अपने अक्ष पर घूर्णन सत्रह घंटा चौदह मिनट में। अगला है नेपच्यून, यह सूर्य के चारों ओर परिक्रमण एक सौ चौंसठ साल में और अपने अक्ष पर घूर्णन सोलह मिनट में, सॉरी एक मिनट, अपने अक्ष पर घूर्णन सोलह सोलह मिनट। हम ये यहाँ पे ये एक चीज़ देख रहे हैं कि जो ग्रह सूर्य के नज़दीक है वह सूर्य की परिक्रमा जल्दी कर ले रहे हैं, लेकिन अपने अक्ष पर घूर्णन, सॉरी, वह सूर्य की परिक्रमा जो कर रहे हैं वह एक मीडियम समय में कर ले रहे हैं, लेकिन जो सूर्य से दूर ग्रह हैं वह अपने अक्ष पर एक घूर्णन तो बहुत जल्दी कर लेते हैं, लेकिन सूर्य की परिक्रमा बहुत समय में करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे देखा नेपच्यून, ये कितना करता है एक सौ चौंसठ साल में, मतलब व्यक्ति पैदा हो और मर जाए तब तक नेपच्यून सूर्य की पूरी परिक्रमा नहीं कर पाता है। अब यही समझ सकते हैं कितना दूर होगा ये वहाँ से। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। ये आगे यहाँ दिया गया हुआ है आसमान में दिखने वाला चंद्रमा एक उपग्रह है। यह हमारी पृथ्वी का सहचर है तथा इसके चारों ओर चक्कर लगाता है। अर्थात जो चंद्रमा है वह पृथ्वी का उपग्रह है और यह चंद पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है। हमारी पृथ्वी के समान सात अन्य ग्रह हैं जो सूर्य से प्रकाश और ऊष्मा प्राप्त करते हैं और उनके पास भी कुछ अपने चंद्रमा है। चंद्रमा का तात्पर्य यहाँ उपग्रह से है, ठीक है। और मैं आपको यहाँ पे उपग्रह का डिफिनेशन बता दूँ, वह खगोलीय पिंड, वह आकाशीय खगोलीय पिंड जो अपने ग्रह की परिक्रमा करते हुए सूर्य की परिक्रमा करता है उसे हम उपग्रह कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, सैटेलाइट कहते हैं। वो भी दो प्रकार के होते हैं, एक प्राकृतिक होती है, एक मानव निर्मित होता है।
चलिए हम आगे देखते हैं। आगे क्या है? सौरमंडल। अब हम सौरमंडल की बात करेंगे। सौरमंडल, सौरमंडल में क्या है? सूर्य, आठ ग्रह, उपग्रह और कुछ अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह एवं उल्का पिंड मिलाकर सौरमंडल का निर्माण करते हैं। उसे हम सौर परिवार का नाम देते हैं। इसका मुखिया क्या है? सूर्य है। जैसे हमारे घर में दादा दादी, मम्मी पापा, चाचा चाची सब रहते हैं, उसी प्रकार सूर्य का भी अपना परिवार है, जिसमें सूर्य अपने परिवार का मुखिया है, उसके आठ ग्रह। यदि इसे हम परिवार की भांति कहें तो सूर्य क्या हो गया? सूर्य क्या हो गया? सूर्य पिता के समान हो गया, आठ ग्रह उसके पुत्र के समान हो गए, उपग्रह उसके पोते के समान हो गए, बेटे के बेटे। तो इस प्रकार इसे आप समझ सकते हैं। आगे हम देखते हैं, आप सूर्य की बात करते हैं। सौरमंडल में सूर्य है, ग्रह है, उपग्रह है, उल्का पिंड है, क्षुद्र ग्रह है। ठीक है, अब हम इसमें सबसे पहले सूर्य की बात करते हैं। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है, यह आपको मैंने पहले बता दिया। यह बहुत बड़ा और अत्यधिक गर्म गैसों से बना है। इसका खिंचाव बल इसे सौरमंडल को बांधे रखता है। सूर्य सौरमंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है, लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज ऊष्मा को महसूस नहीं करते, क्योंकि सबसे नज़दीक तारा होने के बावजूद यह हमसे बहुत दूर है। सूर्य पृथ्वी से लगभग औसत की बात करें तो पंद्रह करोड़ किलोमीटर, क्या है? पंद्रह करोड़ किलोमीटर। आगे देखते हैं। अब देखिए ग्रह की बात कर लेते हैं। ग्रह तो क्या है? हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं सूर्य से दूरी के अनुसार। सबसे पहले क्या है? बुध है, शुक्र है, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस तथा नेपच्यून है। देखिए यहाँ दिया गया हुआ है, सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार अंग्रेजी में ग्रहों के नाम याद रखने के आसान तरीके। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि ट्रिक, जो ट्रिक होती है वो कभी नहीं याद करना चाहिए। कितना ट्रिक आप याद करेंगे? आपको भूगोल और इतिहास पढ़ने के लिए ट्रिक की ज़रूरत ही नहीं है। कब तक ट्रिक पढ़ेंगे, कितना ट्रिक पढ़ेंगे आप? तो ट्रिक की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे हम देखते हैं। सौरमंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। यह रास्ते दीर्घवृत्ताकार फैले हुए हैं। यहाँ पे देखिए प्रश्न एक मिल जाए आपको उत्तर कि जो सूर्य की ग्रह परिक्रमा करते हैं वह किस पथ पे करते हैं? तो वह दीर्घवृत्ताकार पथ पे करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। ये कक्षा कहलाते हैं। जो ये चक्कर लगाते हैं इन्हें हम किसके नाम जानते हैं? कक्षा के नाम से जानते हैं। बुध सूर्य के सबसे नज़दीक है। जो बुध ग्रह है वह सूर्य के सबसे नज़दीक है। अपनी कक्षा में सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में इसे केवल अट्ठासी दिन लगते हैं। जो ग्रह सूर्य के नज़दीक है वह उनका चक्कर जल्दी लगा लेते हैं, जो दूर है वह बहुत टाइम में लगाता है। जैसे जो आपका मरकरी बुध है वह अट्ठासी दिन में लगा लेता है, लेकिन जो नेपच्यून है वह एक सौ चौंसठ साल में लगाता है। आप समझ सकते हैं एक सौ चौंसठ साल बहुत अधिक होता है।
शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना जाता है। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना जाता है क्योंकि इसका आकार एवं आकृति लगभग पृथ्वी के ही समान है। इसे पृथ्वी के बहन के नाम से भी जाना जाता है। चलिए आगे देखते हैं। अभी तक प्लूटो को एक ग्रह माना जाता था, किंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक, यह बैठक अगस्त में हुई थी, यह निर्णय लिया गया कि कुछ समय पहले खोजे गए अन्य खगोलीय पिंड, इसका नाम है सिरस तथा प्लूटो को बौने ग्रह कहे जा सकते हैं। अर्थात पहले ग्रह को नौ माने जाते थे, सौरमंडल में नौ ग्रह माने जाते थे, लेकिन 2006 में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने इसे ग्रह के श्रेणी से हटा के बौने ग्रह के श्रेणी में डाल दिया। चलिए आगे हम देखते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया है कुछ रोचक तथ्य, जैसे क्या आप जानते हैं, यहाँ लिखा हुआ है, क्या आप जानते हैं, एक मिनट, देखिए यहाँ लिखा हुआ है, क्या आप क्या आप जानते हैं पौराणिक रोमन कहानियों में सोल सूर्य देवता को कहा जाता है। सोल किसे कहा जाता है? सूर्य देवता को कहा जाता है। सौर शब्द का अर्थ है सूर्य से संबंधित, इसलिए सूर्य के परिवार को सौर मंडल अर्थात सोलर सिस्टम कहा जाता है। सौर शब्द का उपयोग करते हुए अधिक शब्दों को लिखिए, जैसे सौर, जैसे सौर मंडल हो गया तो सौर ऊर्जा हो गया, इसी प्रकार। चलिए आगे हम देखते हैं शब्द की उत्पत्ति। देखिए शब्द की उत्पत्ति क्या है। ऐसे बहुत शब्द हैं जिनका उपयोग हम एक भाषा में करते हैं, अक्सर वे दूसरी भाषाओं से लिए गए शब्द हो सकते हैं। उदाहरण के लिए जियोग्राफी एक अंग्रेजी शब्द है, यह ग्रीक भाषा से लिया गया है जिसका अर्थ होता है पृथ्वी का विवरण। यह ग्रीक के दो शब्दों से मिलकर बना है, जी शब्द का अर्थ है पृथ्वी एवं ग्राफिया का अर्थ है लिखना। जी शब्द का अर्थ है पृथ्वी एवं ग्राफिया का अर्थ है लिखना। आइए पृथ्वी के संबंध में और अधिक जानें। देखिए यहाँ दिया गया हुआ है, तो ये जियो है, जियोलॉजी, जियोलॉजी अगर जिसको जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, जियोलॉजी मतलब पृथ्वी का अध्ययन। देखिए जियोमेट्री मतलब पृथ्वी का मापन, जियो आइड्स मतलब पृथ्वी के आकार के अनुरूप। या तो ये जियो संबंधित शब्द बन गए। यहाँ लिखा गया है कि आप जानते हैं, देखिए ये बहुत मज़ेदार चीज़ होता है, क्या आप जानते हैं रात में आसमान को देखकर, सॉरी रात में आसमान को देखकर मनुष्य हमेशा से मोहित हुआ है। खगोलीय पिंडों एवं उनकी गति के संबंध में अध्ययन करने वालों को खगोल शास्त्री कहते हैं। जो खगोलीय पिंडों का और उनकी गति का से संबंधित अध्ययन करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, खगोल शास्त्री कहते हैं। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे।
आज विश्व के सभी भागों में खगोलविद ब्रह्मांड के रहस्यों को खोजने में लगे हुए हैं। चलिए हम आगे देखते हैं। देखिए यहाँ देखिए, अब यहाँ पे हम केवल पृथ्वी की बात करते हैं। पृथ्वी ग्रह की बात हमने कर लिया, ग्रह में अब हम पृथ्वी की बात करते हैं जिसमें हम रहते हैं। पृथ्वी अर्थ सूर्य से दूरी के हिसाब से पृथ्वी तीसरा ग्रह है। आकार में यह पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। यह ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है। यही कारण है कि इसके आकार को भू आभाग, पृथ्वी के आकार को क्या कहते हैं? भू आभ, क्या कहते हैं? भू आभ कहते हैं। भू आभ का अर्थ है पृथ्वी के समान आकार। ठीक, आगे देखते हैं। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां संभवतः केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती है। पृथ्वी न तो अधिक गर्म है और न ही अधिक ठंडी। यहाँ पानी एवं वायु उपस्थित है जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। वायु में जीवन के लिए आवश्यक गैसें जैसे ऑक्सीजन मौजूद है। इन्हीं कारणों से पृथ्वी सौरमंडल का सबसे अद्भुत ग्रह है। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी नीले रंग की दिखाई देती है क्योंकि इसके दो तिहाई सतह पे पानी है, इसलिए इसे नीला ग्रह भी कहते हैं। और यह अंतरिक्ष से देखने पर हरा भी दिखाई देता है, इसलिए इसे ग्रीन प्लेनेट के नाम से भी जानते हैं। चलिए आगे देखते हैं। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। क्या आप जानते हैं कि प्रकाश की गति लगभग तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है? इस गति के बावजूद भी सूर्य से प्रकाश को पृथ्वी में आने में लगभग आठ मिनट का क्या लगता है? आठ मिनट का समय लगता है। अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूर्य पृथ्वी से कितनी दूरी पर स्थित है। आगे देखते हैं, हमारी पृथ्वी के पास केवल एक उपग्रह है, उसका नाम क्या है? चंद्रमा है। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का केवल एक चौथाई है, अर्थात पच्चीस परसेंट है। यह इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा नज़दीक, अर्थात जितने भी खगोलीय पिंड है वह पृथ्वी के सबसे नज़दीक क्या है? चंद्रमा है, जिसकी दूरी लगभग तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है। अब आप पृथ्वी से एवं सूर्य की दूरी की तुलना कर सकते हैं। हमने आपको पहले बताया कि पृथ्वी से सूर्य की दूरी लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर है और हाल ही में भारत ने चंद्रयान टू भेज दिया है चंद्रमा पे, जो सितंबर में पहुंच भी जाएगा। चलिए देखते हैं, रोचक तथ्य देख लेते हैं। नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा। मालूम करो कि क्या कोई भारतीय चंद्रमा पे गया? तो मैं उनका नाम बता दे रहा हूँ, उनका नाम है राकेश शर्मा। अब आप ये बताइए कि वो कब गए थे। चलिए देखिए यहाँ पे कुछ चित्र दिया गया है, चित्र में क्या देखते हैं।
ये देखिए, ये पृथ्वी से रॉकेट का क्या हो रहा है, प्रक्षेपण हो रहा है। रॉकेट का पृथ्वी में गिरना हो रहा है और इसमें जो उपग्रह है वह कक्षा में प्रवेश कर रहा है। जैसे पृथ्वी की कक्षा होती है और चंद्रमा की कक्षा होती है। चलिए, उपग्रह एक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार ग्रह सूर्य की ओर चक्कर लगाते हैं। मानव निर्मित उपग्रह कृत्रिम पिंड है। यह वैज्ञानिकों द्वारा बनाया गया है जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने एवं पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। इस रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाता है। इसे रॉकेट के माध्यम से अंतरिक्ष में भेजा जाता है एवं पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है। अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारतीय उपग्रह हैं, इनसेट, I R S, एडुसेट इत्यादि है। अभी हाल ही में भारत ने चंद्रयान टू लॉन्च किया है, रॉकेट के माध्यम से उसे भेजा है, जो चंद्रमा पे जाएगा और चंद्रमा के बारे में जानकारी एकत्रित करेगा। यह चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पे लैंड करेगा। ऐसा करने वाला भारत विश्व का कौन सा देश होगा? चौथा देश होगा। चंद्रमा पे जाने वाला चौथा देश होगा और उसके दक्षिणी ध्रुव पे अपना मशीन, अपना लॉन्चर उतारने वाला पहला देश होगा। चलिए अब हम आगे देखते हैं। अब ग्रह ग्रह की बात हो गई। यहाँ देखिए कुछ और भी कुछ दिया गया है। चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगभग सत्ताईस दिन में पूरा करता है। कितने दिन में? सत्ताईस दिन में। लगभग इतने ही समय में यह अपने कक्ष का एक चक्कर भी पूरा करता है। इसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। चंद्रमा की परिस्थितियाँ जीवन के लिए अनुकूल नहीं है। यहाँ न पानी है न और न ही वायु है। इसकी सतह पर पर्वत, मैदान एवं गड्ढे हैं जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाते हैं। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पर इनकी छाया को देखा जा सकता है। जब हम रात में चंद्रमा को देखते हैं तो जब हम रात में चंद्रमा को देखते हैं उस देखते उसमें काला काला धब्बा दिखाई देता है। तो यह धब्बा और कुछ नहीं बल्कि वहाँ पे स्थित पर्वतों की जो परछाई होती है वह है। चलिए अब हम देखते हैं क्षुद्र ग्रह को। क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं? क्षुद्र ग्रह, चलिए, तारों, ग्रहों एवं उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे पिंड भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को क्षुद्र सॉरी इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं। यह मंगल एवं बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। याद रखिएगा, क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं? ये मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं। यह प्रश्न बनता है कि क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं, तो यह मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। वैज्ञानिक के अनुसार क्षुद्र ग्रह ग्रह के भाग है जो बहुत वर्ष पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से टूट कर क्या हो गए थे? अलग हो गए थे। चलिए अब देखते हैं हम उल्का पिंड। उल्का पिंड हम किसे कहते हैं? सूर्य के चारों ओर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्का पिंड कहते हैं। कभी कभी ये उल्का पिंड पृथ्वी के इतने नज़दीक आ जाती हैं कि इनकी प्रवृत्ति पृथ्वी पर गिर, गिरने की होती है। इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ घर्षण होने के कारण गर्म होकर जल जाते हैं। फलस्वरूप चमकदार प्रकाश उत्पन्न होता है। कभी कभी कोई उल्का पिंड पूरी तरह जले बिना पृथ्वी पर गिरता है, जिससे धरातल पर गड्ढे बन जाते हैं। जब रात को हम देखते हैं चमकदार एक रोशनी आती है तो गाँव में लोग कहते हैं कि तारा टूट रहा है। वो तारा का टूटना नहीं होता, बल्कि उल्का पिंड का पृथ्वी के वायुमंडल से घर्षण होता है और चमक पैदा होती वही होता है। क्या आप अपने तार, तारों वाले खुले आकाश में एक ओर से दूसरी ओर फैली चौड़ी पट्टी की की तरह एक चमकदार रास्ते को देखा है? यह लाखों तारों का समूह है। यह पट्टी आकाश गंगा मिल्की वे मिल्की वे है। जो हम रात को देखते हैं, पूरा तारों से भरा आसमान होता है, उसे क्या कहते हैं? हम आकाश गंगा कहते हैं। उसे हम अंग्रेजी मिल्की वे कहते हैं। हमारा सौरमंडल इस आकाश गंगा में का एक भाग है। जो हमारा सौर सौरमंडल है, वह आकाश गंगा में है। प्राचीन भारत में इसकी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी। इस प्रकार का नाम आकाश गंगा पड़ा। इस इस प्रकार का नाम इसका, इस प्रकार से इसका नाम आकाश गंगा पड़ा। आकाश गंगा करोड़ों तारों, बादलों तथा गैसों का एक प्रणाली है। इस इस प्रकार की लाखों, इस प्रकार की लाखों आकाश गंगाएँ मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती है। ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना अत्यधिक कठिन है। समझ सकते हैं कि हमारा सौरमंडल हमारा सौरमंडल इतना बड़ा है, उसके बाद सौरमंडल किसमें है? एक छोट, सौरमंडल आकाश गंगा का एक छोटा सा भाग है और कईयों लाखों यहाँ पे दिया गया है, कईयों आकाश गंगा मिलकर किसका? ब्रह्मांड का निर्माण कर सकती है। अभी हम सौरमंडल का पता नहीं लगा पाए हैं सही से, उसके बाद आकाश गंगा, फिर उसके बाद ब्रह्मांड। यहाँ पे यह बात बिल्कुल सही कही गई है कि इसकी कल्पना हम नहीं कर सकते। ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना अत्यधिक कठिन है। वैज्ञानिक अभी भी इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी एकत्र करने में जुटे हैं। इसके आकार के संबंध में हमें कोई जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी हम जानते हैं कि हम सभी इसी ब्रह्मांड के हिस्सा हैं। देखिए यहाँ क्या दिया गया है, यहाँ दिया गया है, क्या आप क्या आप ब्रह्मांड के साथ अपना संबंध बता सकते हैं? आप पृथ्वी पर हैं तथा पृथ्वी सौरमंडल का एक भाग है। हमारा सौरमंडल आकाश गंगा का एक भाग है जो ब्रह्मांड का हिस्सा है। ब्रह्मांड से जुड़े इस तत्व पर विचार कीजिए, इससे लाखों आकाश गंगाएँ मौजूद हैं। देखिए पृथ्वी है, पृथ्वी कहाँ है? सौरमंडल में है। सौरमंडल कहाँ है? आकाश गंगा में है। और आकाश गंगा एक नहीं है, लाखों आकाश गंगा है। और यही आकाश गंगा मिलकर किसका? ब्रह्मांड का निर्माण करती है। यह एक अविश्वसनीय और अकल्पनीय है, इतना कल्पना ही नहीं कर सकते हम।
चलिए, अब यहाँ पे ये लेसन ख़त्म हो गया। देखिए यहाँ कुछ प्रश्न दिए गए हैं। ग्रह और तारों में क्या अंतर है, इसे आप अपने नोट में नोट करिएगा, लिखिएगा। ग्रह और तारों में क्या अंतर है, सौरमंडल से आप क्या समझते हैं, सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार ग्रहों के नाम लिखें, पृथ्वी को अद्भुत ग्रह क्यों कहा जाता है, हम हमेशा चंद्रमा के का एक ही भाग क्यों देख पाते हैं, ब्रह्मांड क्या है। तो आप इसे लिखिएगा, उत्तर भी दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि ऐसा क्यों है। देखिए यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है, चलिए बताइए। किस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जानते हैं? तो मैंने आपको बताया शुक्र को। सूर्य से तीसरा सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो हमने बताया पहले क्या है, मरकरी है, फिर क्या है, वीनस है, फिर क्या है, हमारा पृथ्वी है। तो यह लेसन यहाँ पे समाप्त हुआ और कल हम अगला लेसन पढ़ेंगे जिसका जो दूसरा लेसन होगा। चलिए यहाँ के लिए इतना, आज इतना ही। कल हम दूसरा लेसन पढ़ेंगे। इसी प्रकार से यह NCERT की बुक जल्दी ख़त्म हो जाएगी, उसके बाद हम साल का भूगोल पढ़ेंगे। थैंक यू, जय हिंद।